हालो गाईस आज की सी नहीं वीडियो में आपका वहत बहुत स्वागत है आज की वीडियोमें दोस्तों हम आपको सिखाएंगे 80 cm कपणे में किस तरीके से करें किसी भी साइज की 80 सेंटीमीटर कपड़े में दोस्त आप हैवी से हैवी साइज की विलाउज की कटिंग कर सकते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से अगर दोस्त आपको फुल डिटेन में सीखने है तो चोटी सी वीडियो अच्छे से वाच करेंगे तो आप एक बार में सीख जाएंगे अ आपका दोस्तो अस्तर भी हो सकता है या फिर दोस्तो रूबिया का भी कपड़ा हो सकता है लेकिन आपका कपड़ा जितना मैं आपको कटिंग करना सिखाऊंगा अगर उतना ही कपड़ा है तो आप जैसे मैं आपको कटिंग करना सिखाऊंगा उसी तरीके से आप कपड़ा म फिर इसमें क्टिंग कर सकते हैं अब तो प्रिच से लगा लिए कपड़ है बिगारे कर नहीं कहले है किया अगर आप इसमें योल गींग करती हैं लोगांके बाद में ब्लोज में और हमारी जो स्लव THIS में वह रहेंगी तो यहोगा हमारा लूज हो जाएगा तो इसले दोस्ते आपको क्या है करना हमेशा प्रेस लगां करना है खाई जरत नहीं में बनाएंग भी मैं कंशोपने है लेकिन आपकर ब्लावग olur consistsmek यह तो हमारा अस्तरो या रूबिया का कपड़ा आपको प्रेस लगा कर ही cutting करनी है, तो क्या होता है काफी finishing आती है हमारे blodge में, तो इस तरीके से जैसे हमने इसमें प्रेस लगा लिए, अब इदर दोस्तों क्या है, हमारा open site है, इदर हमारी किनारी है, तो इस तरीके से क्या करें अच्छे से इसे set कर लेंगे, अब दोस्तों मैं इसको नाप के दिखाता हूँ, इस तरीके से क्या करूँगा, जैसे inch, जिदर हमारे inch है, उदर भी दोस्तों आप नाप सकते हैं, या फिर दोस्तों आप centimeter के हिसाब से भी नाप सकते हैं, यह दोस्तों जो हमारा कपड़ा व हमारा होता है, 31 inch का, तो इसमें हमारा कम है, 2 cm, दोस्तों हमारा इसमें कम है कपड़ा, यानिकि 78 cm कपड़ा है दोस्तों यह हमारा, तो इसमें नॉर्मली हमारी विलाज की cutting हो जाएगी, वह कैसे cutting होगी, मैं आपको आगी वीडियो में सिखाऊंगा, अब इस तरीके से मैंन लाँ इस तरीके से आपको कपड़ा लिकाल देना है एक तरफ का एक तरफ का हमारा कपड़ा लिकल जाएगा अब यहाँ पर क्या करेंगे जैसे मैंने एक तरफ कर यह सारा कपड़ा लिकाल के रख दिया बहर की तरफ ठीक है अब यहाँ पर क्या करना है इतना हमारा कपड़ा ऐसे हमारे इनकी चैस्ट है 38 चैस्ट तो 38 का चौता ही हिस्सा हो जाएगा दोस्तों 9.5 इंच आपको कोई साभी साइज जो उसका चौता ही भाग करना आपको इस तरीके से निसान लगा देना है अब उसके बाद दोस्त आपको 2-5 इंच तक का टाइड लूच का मार्जिन छो प्रेस से क्रिच बैठा लेंगे जिससे के हमारे जो कपड़ा फूला फूला आता है वो नहीं रहेगा इस तरीके से क्या करेंगे अच्छे से प्रेस आपकी गरम हो तो इस तरीके से आपको क्या करना है क्रिच बैठा लेने हैं इस तरीके से फिनिसिंग से हम यहां पर क्रि किस तरीके से करनी है वो भी मैं आपको डेटेल में सिखाऊंगा अच्छे से फिनिसिंग से आप पूरी वीडियो अच्छे से बहुँच करें जिससे की आपको अच्छे से समझ में आए अब यहाँ पर क्या करेंगे इसकेल की मदल से दोस्तों आपको एक नीचे निसाल लगा करेंगे क्योंकि हां पर हमारा आड़ा ठेड़ा कपड़ा है तो वह कटिंग हो पर हट जाएगा तो इसलिए दोस्तों एक निसाल लगाएंगे फिनिसिंग से हाँ ठीक है घ्याशल लग गया अब हीजल्ग दोस्तों आपको क्या करना है टेडी इंच का यई पौर दो इंच के यहाँ पर इस तरीके से निसान लगाना है ठीक है यह दोस्तों हमारे नीचे तुरपाई के या hook का आई पट्टी बनाए, कोई सावी बनाए, लेकिन यहाँ पर आदा इंच का ही margin रहेगा, ठीक है, मेरे तरफ दोस्तों यह open site है, और आपकी तरफ बं site है यह, क्योंकि दोस्तों मैं आपको open आगे hook, open वाला बिलाउच कटिंग करना सिका रहा हूँ, ठीक है, चाया आप button लगा सकते हैं, hook भी लगा सकते हैं, कोई भी चीज लगा सकते हैं, लेकिन इसी तरीके से आपको कपड़ा विच्छाना है, अब यहाँ पर इस तरीके से हमारे निसान लग जाएंग, अब यहाँ पर क्या करना है दोस्तों हमें लंबाई का निसान लगाना है, बिलाउच क है जितनी भी आपकी लंबाई हो उसमें आपको एक इंच ही पिलस करना है टोटल दोस्ता हमारा यहां पर आ गया है 16 तो 16 इंच क्या करेंगे नीचे की तरफ दोस्त हम हमारी वह 38 इंच अगर आपकी दोस्तों 38 इंच चैस्ट नौर्मल जैसे मैं आर्बण करि सी तरीके से आप लगा सकते हैं यहाँ पर अरक निचसान लगाएंगे साड़े चेंच का ठीक है इस तरफ के सब 7 करेब कर दोस्तों हमारी उसमारी प्लों घ्रप कि तो प्लेट लेंद अगर आपके 28 dachte is to apply for ADD न Arms लगा सकते बंसक्ते यानि की साथ 10 इन्ठ हमारी टोल प्लेट लेंद की लंबाई या आदा इंच इसमें प्लेस करें गेंगे 11 पी इस तरीके से लगागे क्शय की साथे दस लेंगे और यह निसान हम दोस्तों सीधे कर देंगे इस तरीके से आपको सारे निसान जो भी लगाएं हैं वह आपको सीधे कर देंगे चेस्ट के इसापसे दोस्तों समय प्लेट की निसान लगाएंगे और के और सटाब यहां किभाने सब्सक्राइं पैसरी निंचे निसान लगांगे को नीचे आपको लगा देंगें लुख्युत यहाँ पर लगा देना है यह तो हमारे निसान लग जाएगा इस तरीके से हमारे निसान लग जाएगा यहाँ पर जो दोस्त हमारी डॉट पड़ेगी उसके लिए दोस्त हमने दवाब दे दिया है एक इंच कहीं पर यह दोस्त डॉट का निसान हमने सीधा कर दिया है अब यहाँ पर दोस्त हमने निसान लगाया है उस पर दोस्त हमारी चैस्ट का निसान लगता है चैस्ट दोस्त कमर का और चेस्ट का निसान इस तरीके साब को फनिस्ञिंग से सीधा कर देने हैं और यहाँ पर दोस्त आपको margin छोड़ना है 2 से 30 तक का है यहाँ पर tight lux का margin छोड़ेंगे और यहाँ से दोस्त यह dot की निसान सीधा कर देंगे cross में और यहां से भी दोस्तों आपको cross में dot का निसान सीधा कर देना ठीक है इस तरीके से हमारे निसान लग जाएंगे dot के जगे पे अब यहां पर दोस्तों आर्मो लेंट का जो निसान लगा है उसी पर दोस्तों हमारी front cross और back cross का निसान लगता है तो वो कैसे लगेगा यह भी द दोस्तों आपने हमारी वीडियो नहीं देखिए तो वीडियो को लिंक डिसकर से मिल जागा वहां से जाकिए आप सीख सकते हैं यहां फिर दोस्तों हमारी चैनल को subscribe कर लें बैल आइकन को लाओ कर दें जिससे कि जब भी हमारी नई वीडियो आएगी आपको notification मिलती रहेगी ठीके तो यहां पर दोस्तों 38 इंच से हमारी चैस्ट है तो इसमें धो front cross का निसान लगाएंगे वो लगाएंगे 5.35 इंच का फूह लगाएंगे एक इंचाली अबड़ा को जो लगांगे वो हो जाएगा दोस्तों हमारे back cross का इस तरीके से हमारे यहां पर निसान लग यहाँ पर दोस्तों जो डौट के निशान है वो हमें दार्क कर देने ठीक है यह दोस्तों कि यह दोस्त इस अप लिग सकते हैं जैसे हमारी शर्चिंग से यहाँ पर है 거지 प्रूब लगता है जैसे इसमें दोस्तों जो हमारा साड़े साथ इंच है तो दोस्तों जो हमने फ्रेंट क्रोस का निसान लगाए वह दोस्तों क्या करेंगे निसान लगा देंगे 11 इंच पर ठीक है यह दोस्तों क्या होता है जो हमारा सोल्डर का निसान लग जाता है लेकिन दोस्तों आपको से छीखना है कि सोल्डर बेंपर जाकि प्रेलि ép कर सकते हैं अब यहां से दोस्तों डैक्रोस की सेफ डेना है सबसे पहले आर्मौल की ठीक है इस तरीके से और फिकर यहीं पयाल है नीजसे उन्हें रहे चोटाइब आलीरीड के सीफ देना आज जाईगी ठीकर अब हिहां पर दोस्तों बोलो से आपको कोई स्कता बनाना हो तो आप बना सकते हैं इस तरीके से मैं निसान कोई से ल से अगर तक अब दोस्तों नॉर्मल जैसे हम कटिंग करते हैं वैसे से आप कटिंग सब्सक्राइब करना थी जो भी हमने निसान लगाया था एक हुश कहबा दोस्तों जो दूसरे निसान लगाता वह हमारा हुख्यी के पत्ती के मार्जन करने साने ठीक है यहां से क्या करेंगे गैले पर आपको से कटिंग कर देना है अगर वीडियो में कोई युज्या सब्परढ़ को प Eli अब हम यहां से दोस्तों क्या करेंगे इस तरीके से बिचा दो mod और आप की तरफ यह बिचिए ऊपन साइट इस तरीके से ब divy चाने की व्यरत करेंगे। दोस्तों अच्छे से फिनिसिंग से आपको सेट कर लेना है अगर हैं से आप प्रेस लगाएंगे तो आपके इदर-उदर नहीं भागेगा पला और अच्छे से आपका सेट हो जाएगा अब इसी को ऊपर क्या करेंगे जो हमने फ्रेंट पला कटिंग करा है इसे दोस्तों अच्छे से आपको सैट क काफी कम रहेगा तो आपको हलका सा अर्जेस्टमेंड करना है तक dances टरीके से आपको अच्छे से बिचा दे ना नीचे भी दोस्त आपको कपड़ अच्छे से बिचाना चाहिए आप यहां से दोस्तों क्या करेंगे फ्रेंट पले के बैक पल्ला जो कटिंग होगा वो आदा इंच इस तरीकी से उपरोठा की लंबाई का कटिंग होगा और इधर भी दोस्त हमें निसान लगा लेने ठीक है अब यहां से क्या करना दोस्तों इस जगे से हमारा पल्ला है फ्रेंट पल्ले का इस तरीके से आदा आपको हटा देना हटाने की बात क्या करेंगा दोस्तों एच जगेसे अमें गले के लंबाई का निसान लगाना है जितनी भी आपको इस तरीके से सीधा कर देना है अब यहां पर दोस्ता हम गोल गली शेब देगा हम्सारी बनाने में यूज हो जाये इस तरीके से हम गला कटिंग करने वद आरह से हमें प्रेंट कर दोद आ है द रहा है उसे के ब्राभर से अब हम इन्हें कजाए और चा दीनुग कर देना बैक पल्ला अच्छे से कटिंग कर देना इसी के बराबर से हम कटिंग कर देंगे इस तरीके से हमारा यह फ्रेंट पल्ला कटिंग और बैक पल्ला कटिंग हो जाएगा अब यहां से क्या करेंगा दोस्तों फ्रेंट पल्ले को करेंगे साइट में इस तरीके से ठीक है अब उस से क्लिए के दो्स्तों यह माना जो नियुट का मारियन चूटेगा उस तरीगे से हमें Höre शूडए की तरफ यह निशान हमारा लग जाएगा अभी कैची के मदद से अमने यह सा लगाता है हुआ इस तरीके से निशान लगाने के बाद यह निसान कर देंगे, डौट का सीधा, ठीक है, अब यहां से दोस्तों, जो हमारा ester, कपड़ा रहेगा, वो finishing से, इस तरीके से हमें, cutting कर देना, यह दोस्तों हमारा back पला, front पला, cutting हो गया है, अच्छे से, finishing से, अब क्या करेंगा, दोस्तों हमें, बाजू किस तरीके से cutting करे बाजू करने के बार आपको बाजू कटिंग करने के दोड़ आपको नौच पर इस तरीके से चबबर में फोल्ड करने के बार आपको नॉर्मल बाजू कटिंग कर देनी है इस तरीके से जब हम कटिंग करेंगे तो क्या होगा हमारे इस तरफ जोड लगेगा इस जगे पर आप जोड भी लगा सकते हैं ठीक है अब यहां पर दोस्तों क्या है हमारा थोड़ा सा ज्यादा कपड़ा बचा है तो हम क्या करेंगे इ से क्या करेंगे एक निसान लगाइंगे ठीकए हूं से निसान लगा देंगे पैक्त व क्या करना इनची टेप रखना है इसी Quando न अपन नहीं है तो दोस्तों यहां पर जो हमा की आँच इंच तो इस तरीके से हमारी लंबाई नहीं निसँ करना है, जैसे 8 इंच हमारी बाजु के लमबाई उसमें आधा इंच आपको पिलस करना है, जैसे 8 इंच हमारी बाजु की लमबाई, 8.5 इंच पर इस तरीके से रखेंगे एक निसान लगा देगे अब यहां से क्या करेंगे दोस्तो जोते आप 3 या सवा 3 इंच पर हम आर्म का निसान लगाएंगे जुँ का ठीक है अब हमने் ऑज्यू कि करें तक्म टेस्टे कसी तरीके से करें इस आप को समझ में आ जाएगा कि बाज criter क्या कि होती है लिए इस तरीके से सीधा कर देनी अब यह दोस्तों क्या होगा होती है है इस तरीके वायाम अ करने कि और 7-3 इंच इस तरीके से हमने बाजू बैसेपस का निसान लगा दिया नीची दोस्त आपको ममोरी का निसान लगा देना महोरी दोस्त इसमें हमारी है रशी के 12 इंच हैं लेकिन हां हिस्ता हो जाएगा 6 इस तरीके से इसन सीदा कर देंगे और यहाँ से दोस्तों इन इससान सीदा कर енगे ठीक है इतना हमारा कॉपड़ एस्टर है वह सकता है झोड़स एक यह सब्सक्राइब पहाला 1267 और नॉल वटा सा cutting करें त्थीक है इस तरीके से cutting करने के बाद यह हमारी हो जाएगी बाजू cutting अब यहाँ पर दोस्तों हमारे कपड़ा बचा ही क्या करें इस तरीके से हम लगा देंगे ठीक है बो इस्टिचिंग करेंगे उसी तेयम हम क्टिंग कर लेंगा जोड लगा देंगे इस तरीके के से फार जर्म लगाने के बाजू के बाजू हमारी सेट की से में चार्फ हो जाया है लखना है इस तरीके से निसाल लगाने बाद हमें फ्रेंट की घहराई की इस तरीके से आपको कटिंग कर देनी ठीक है जब यहां पर जोड लगा ते उसके बाद आप कटिंग करें यह दोस्त हमारी बाजू कटिंग हो जाएगी फिनिसिंग से यह हल्का फुल का जो भी हमारा खर्चा बचा हुए यह हमारे गले बनाने की काम आ जाएगा या फिर दोस्ता आप मैचिंग का कपड़ा अलग आपके पास हो थोड़ा बहुत तो भी आप गले में इस्तमाल कर सकते हैं ठीक है यह दोस्त हमारा गला बगर वैसे बन जाएगा इसमें अच्छे से यह भी हमारा इसमाल हो जाएगा वह बाजू के जोड़ भी हमारे लग जाएंगे ठीक है इस तरीके से हमने आपको सिखा दिया 80 सेंटीमीटर या 80 सेंटीमीटर से कम कपड़े में बिलाउज की कटिंग किस तरीके से करें बहुत ही सिंपल तरीके से अगर दोस्त आपको फिर भी कोई डा लगता हो तो हमसे कमेंट करके पूण सकते हैं आगा दोस्तों पर पहली वारा है वीडियो जोग रहे हैं तो लाइक करते चैनल को सब्सक्राइब पहले ना आइकॉन क्लाउप करदे में जिससे कि हमाएं नई वीडियो नोटकेसन आपके पास पहुंचती रहाए Panos वौचि